Hello everyone, very very good morning. कैसे हो? होप करता हूं आप सब लोग अच्छे ही होंगे। सो फ्रेंड्स, सीडीपी की स्पेशल क्लास में आप सब लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। आज की इस क्लास में हम लोग सॉल्व करेंगे सीडीपी के टॉप 30 क्वेश्चन और ये सारे के सारे क्वेश्चन आपके जो हैं प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन हैं। ओके, तो सभी को गुड मॉर्निंग। और एक डाउट मैं आपका क्लियर कर दूं, जब भी सीडीपी की क्लास हो और जब भी लैंग्वेज वन में हिंदी की क्लास हो, लैंग्वेज टू में चाहे वो इंग्लिश की क्लास हो चाहे संस्कृत की क्लास हो, ये जो क्लास होंगी दोनों लेवल के लिए क्लास होंगी। देखिए, जैसे आपका सीडीपी है तो जो प्राइमरी का Syllabus है वही आपका जूनियर का भी है। सीडीपी में कुछ भी बदलाव नहीं है। ये तीन सब्जेक्ट ऐसे हैं, आपका लैंग्वेज वन हो गया, लैंग्वेज टू हो गया और एक आपका सीडीपी हो गया। जो प्राइमरी का है वही आपका जूनियर का भी Syllabus है, केवल बदलते आपके दो ही सब्जेक्ट हैं। अगर आप लोग प्राइमरी की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आपका मैथ और साइंस ईवीएस ये आपका बदल जाता है, और जूनियर में क्या होता है, एसएसटी मैथ हो जाता है, मैथ साइंस हो जाता है, बस यही फर्क होता है। तो जब भी सीडीपी की क्लास हो, जब भी लैंग्वेज वन में हिंदी की क्लास हो, संस्कृत इंग्लिश की क्लास हो, वो दोनों लेवल की क्लास होंगी। बाकी जो ईवीएस की क्लास होती है उसको भी आप लोग देख सकते हैं अगर आप लोग एसएसटी से हैं, अगर आप लोग बीएड वाले बच्चे हैं, प्राइमरी की तैयारी नहीं कर रहे हैं तो आप ईवीएस की क्लास देख सकते हैं, क्योंकि पर्यावरण के क्वेश्चन उसमें पूछे जाते हैं जूनियर में। ओके ना। चलिए सभी को गुड मॉर्निंग। क्लास को स्टार्ट करें और आज से जो है क्लासेस का जो टाइम है वो फिक्स कर दिया हूं मैं। देखिए, डेली आपकी जो है मॉर्निंग में नौ बजे क्लास होगी, उसके बाद दोपहर में ढाई बजे क्लास होगी, फिक्स कर दिया हूं टाइम। उसके बाद शाम सात बजे क्लास होगी। तो ये क्लास का टाइम नोट कर लीजिए। बिल्कुल फ्री में आप लोग हमारे चैनल से अपनी सीटेट एग्जाम की तैयारी कर सकते हैं और फॉर्म आपका नवंबर के फर्स्ट वीक से स्टार्ट हो जाएगा। ओके, क्लास को स्टार्ट किया जाए। इसकी पीडीएफ आपको Telegram ग्रुप पे मिल जाएगी। Telegram ग्रुप का नाम है education with Sahil. Link video को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूँ। पाँच हज़ार से ज़्यादा उसमें आपको सब्सक्राइबर देखने को मिल जाएंगे, वहीं पर आपको ज्वाइन होना है। ओके, चलिए पहला प्रश्न देखिए कि बचपन से वयस्कता के परिवर्तन काल का समय कौन सा है। प्रश्न को ध्यान से पढ़ना कि बचपन से वयस्कता के जो है परिवर्तन काल का जो है समय कौन सा है। प्रारंभिक बाल्यावस्था या माध्यमिक बाल्यावस्था या पूर्व संक्रियात्मक बाल्यावस्था या किशोर अवस्था। पहला का जवाब देने का प्रयास करेंगे। चलिए गेस करिए सब लोग। बचपन से वयस्कता के परिवर्तन काल का जो समय है वो है किशोर अवस्था। ओके, यहां पे आपका डी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अच्छा, किशोर अवस्था कितनी आयु से कितनी आयु तक के बीच की अवस्था को कहा जाता है? यह कहा जाता है दस से उन्नीस वर्ष की अवस्था को क्या कहा जाता है? किशोर अवस्था कहा जाता है। ठीक है, चलिए बहुत अच्छे। निम्न में से किसके लिए जो है स्थूल गामक कौशल के उपयोग की आवश्यकता होगी?
ब्रश से पेपर पर पेंटिंग करना, पेपर के टुकड़े काटना और चिपकाना, सुई में धागा डालना या चलना और दौड़ना। देखिए सीटेट एग्जाम आप लोग केवल पीवाईक्यू सॉल्व करके पास कर सकते हैं अच्छे नंबरों से, केवल प्रीवियस क्वेश्चन सॉल्व करके। अगर आपके पास बुक नहीं है, बुक अभी नहीं लेना चाहते हैं तो आप लोग बिल्कुल फ्री में चैनल से ही अपनी प्रिपरेशन कर सकते हैं, बहुत ही हेल्प मिलेगी आपको। आगे चल के कुछ ऐसी वीडियोस आएंगी कि उनसे मतलब डायरेक्ट क्वेश्चन आना ही आना है। अगर आप लोग केवल यूट्यूब से ही क्लास देख के पास करना चाहते हैं तो आपको रेगुलर क्लास देखना है, डेली क्लास देखना है, क्योंकि समय आपके पास कम है। ठीक है, चलिए निम्न में से किसके लिए जो है स्थूल गामा कौशल के उपयोग की आवश्यकता होगी? तो ये होगी चलना और दौड़ना के लिए। ये अभी इस बार के सीटेट के एग्जाम में पूछा गया था। ठीक है, अब बहुत सारे बच्चे परेशान रहते कि हम जो है कितने साल का पेपर लगाएं ताकि हमारा जो अच्छा नंबर है आ सके। देखिए आपको 2021 वाला लगाना है जो ऑनलाइन पेपर हुआ था, और 2022 वाला आपको लगाना है, और ये 23 वाला तो एक ही दिन हुआ है तो इसको भी आपको लगा लेना है। ठीक है, इतना अगर आप लोग लगा के जाते हैं तो मैं गारंटी के साथ कहता हूं आप 100% पास करेंगे। ठीक है, 100% गारंटी के साथ कहता हूं आप लोग सीटेट को उड़ा के आएंगे। ओके ना। चलिए अगला प्रश्न देखना है यहाँ पे, समाजीकरण की प्रथम संस्था है कौन सी? बताइए सब लोग, समाजीकरण की जो है प्रथम संस्था कौन सी है? परिवार हो गया, दोस्त हो गया, यहाँ पे स्कूल हो गया, मीडिया हो गया। ये very very most important question आपके एग्जाम के लिए, सभी लोग जवाब देने का प्रयास करेंगे। स्टार लगा के नोट कर लेना, समाजीकरण की प्रथम संस्था है कौन सी। चलिए सभी को गुड मॉर्निंग, और वीडियो को लाइक कर देना सभी लोग। 100 लाइक कंप्लीट होने चाहिए इस वीडियो में, 100 लाइक। बहुत अच्छे, सभी को गुड मॉर्निंग, सभी को गुड मॉर्निंग, सभी को गुड मॉर्निंग डियर। तो देखिए जो समाजीकरण की जो प्रथम संस्था है डियर, वो आपका है परिवार। क्या है? परिवार। यहां पे आपका तीसरा का ए आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ओके, चलिए अगला प्रश्न यहां पे देख सकते हैं कि यह मान्यता की जो है भौतिक वस्तुएं जैसे गुड़िया, कार में सजीव गुण होते हैं, क्या कहलाती हैं? तो जीववादी सोच या पदानुक्रमित सोच हो गया, या केंद्रीकरण हो गया, या वर्गीकरण हो गया। बताइए सब लोग, आप लोग गेस किया करें आंसर, समझ में नहीं आता है तो डेली क्लास देखेंगे तो आपको समझ में आने लगेगा। बताइए सब लोग, यह मान्यता की भौतिक वस्तुएं जैसे गुड़िया, कार में सजीव गुण होते हैं, क्या कहलाती हैं? जीववादी सोच, पदानुक्रमित सोच या केंद्रीकरण या वर्गीकरण।
गुड मॉर्निंग सभी को, गुड मॉर्निंग डियर। तो यह मान्यता की भौतिक वस्तुएं जैसे गुड़िया, कार में सजीव गुण होते हैं, क्या कहलाती हैं? जीववादी सोच कहलाती हैं। ठीक है, चलिए बहुत अच्छे। अगला प्रश्न, यहाँ पे अभिकथन ए और कारण आर लिखा है, तो कौन सही है कौन सा गलत है ये आपको बताना है। यहाँ पे अभिकथन ए क्या है कि चार वर्षीय रिया लंबे और चौड़े दो बर्तन में एक ही समय में समान मात्रा में पानी डालते समय बर्तनों की ऊंचाई और चौड़ाई को एक ही समय में ध्यान में नहीं रख पाती हैं। अब कारण आर क्या है? जीन पियाजे के अनुसार रिया संज्ञानात्मक विकास के पूर्व संक्रियात्मक चरण में है। इसमें सही विकल्प आपको चुनना है। देखिए यहाँ पे देखना आप लोग, यहाँ पे क्या है, ए आर दोनों सही हैं और आर ए की सही व्याख्या करता है। अब दूसरा क्या कह रहा है कि ए आर दोनों सही हैं लेकिन आर ए की सही व्याख्या नहीं है। अब देखिए तीसरा क्या कह रहा है, ए सही है लेकिन आर गलत है। चौथा क्या कह रहा है, ए आर दोनों गलत हैं। यहाँ पर प्रश्न आप लोग अच्छे से पढ़िएगा, फिर आप लोग जवाब दीजिएगा। बताइए सब लोग। तो यहाँ पे देखना ए आर और दोनों, ए और आर दोनों सही हैं और आर ए की सही व्याख्या करता है इसमें, तो पहला वाला ही आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। चलिए बहुत अच्छे डियर। अगला प्रश्न देखना यहाँ पे, संकेतों व अन्य तरीकों द्वारा बच्चों को जरूरत पड़ने पर मदद करना किसका उदाहरण है? ये स्टार लगा के नोट कर लेना, very very most important question है। देखिए जब भी आप लोग मेरी क्लास देख, देखें आप लोग तो अपने पास पेन कॉपी ज़रूर रखा करें। अब जैसे यहाँ पे मैं इंपॉर्टेंट लिख दिया तो इसको आप लोग नोट कर लीजिए, ये क्वेश्चन बहुत रिपीट होता है, समझ लीजिए कि हर साल सीटेट में आपको देखने को मिलेगा। ये मेरा चार वर्ष का अनुभव है, ठीक है। चलिए, संकेतों व अन्य तरीकों द्वारा बच्चों को जरूरत पड़ने पर मदद करना किसका उदाहरण है? पाड़ का उदाहरण है, ठीक है। यहाँ पे सिक्स का ए आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। कभी-कभी इस ये जो है इंग्लिश में दे देता है, पाड़ अगर नहीं देखने को मिले तो इसके फोल्डिंग होता है। क्या होता है? इसके फोल्डिंग होता है। इसके फोल्डिंग आप लोग अलग से नोट कर लेना, अगर आप लोग इंग्लिश से देंगे तो इसके फोल्डिंग कहलाता है ये। चलिए, संकेतों व अन्य तरीकों द्वारा बच्चों को जरूरत पड़ने पर मदद करना किसका उदाहरण है? पाड़ का, ठीक है। जैसे एग्जाम हो रहा है, अब वहाँ पे कोई टीचर हैं, संकेत से उनको क्या कर रहे हैं, मदद कर रहे हैं, तो वो क्या हो जाएगा? पाड़ कहलाएगा, ठीक है। चलिए बहुत अच्छे डियर। अगला प्रश्न ये है, बच्चों की शिक्षा के लिए जो है वाइगोत्स्की के सिद्धांत का अनुप्रयोग प्रस्तावित करता है। सहयोगात्मक अधिगम, क्रिया प्रसूत अधिगम, रटंत अधिगम या निष्क्रिय अधिगम। देखिए जहां पे भी ऑप्शन में आपको निष्क्रिय दिख जाए तो वो आपका गलत होगा, रटंत दिख जाए तो वो भी आपका गलत होगा, ठीक है। तो ये दोनों तो आपको कटे ही गए। अब बताइए इन दोनों में से कौन सा सही होगा। जहां पे भी रटने की बात हो उसको तुरंत काट देना, अगर पॉजिटिव पूछे, अगर नहीं पूछता तो ये आपका एक ही ऑप्शन देता, रटंत अधिगम। अगर यहाँ पे कि कौन सा नहीं है आपका, कि वाइगोत्स्की के सिद्धांत का अनुप्रयोग कौन सा नहीं है, तो अगर यहाँ पे निष्क्रिय नहीं रहता तो ये आपका हो जाता, मतलब दोनों आपके नहीं हैं। अगर नहीं पूछता तो निगेटिव अगर पूछे तो निगेटिव ही आपको उत्तर देना है, पॉजिटिव पूछे तो पॉजिटिव आपको देखना है यहाँ पे। तो बच्चों की शिक्षा के लिए वाइगोत्स्की के सिद्धांत का अनुप्रयोग प्रस्तावित करता है सहयोगात्मक अधिगम। सेवन का ए आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। देखिए मैं कई क्लास में बता चुका हूं, जहां पे आपको अवसर दिख जाए वो आपका हंड्रेड परसेंट सही होता है, और सक्रिय दिख जाए जहां पे वो भी आपका सही होता है, प्रोत्साहन जहां पे दिख जाए वो आपका हंड्रेड परसेंट सही होता है। तो ये आपके पॉजिटिव टैग वर्ड हैं, ठीक है। चलिए और भी इकट्ठा निगेटिव पॉजिटिव की जो है टैग वर्ड की क्लास होगी, इनसे समझ लीजिए क्वेश्चन बहुत पूछे जाते हैं। चलिए लास्ट में टिप्स बताऊंगा, अभी तो आप लोग क्लास देखिए, थोड़ा बहुत पढ़िए और ज़्यादा शॉर्ट ट्रिक के चक्कर में मत पढ़िए। अगला प्रश्न क्या है, कोहलबर्ग के नैतिक विकास के किस चरण में व्यक्ति अपने व्यवहार के परिणाम की बजाय दूसरों की जो है अपेक्षा अनुसार कर करता है, तो वो कौन सा चरण कहलाता है? इनकी एज आप लोग को पता होना चाहिए। जैसे पूर्व संक्रियात्मक चरण की एज कितनी होती है, पूर्व परंपरागत चरण की, परंपरागत चरण की, पश्च परंपरागत चरण की एज आपको पता होना चाहिए। बताइए सब लोग एट का जवाब देने का प्रयास करेंगे। कोहलबर्ग के नैतिक विकास के चरण में व्यक्ति अपने व्यवहार के परिणाम के बजाय दूसरों की जो है अपेक्षा अनुसार कार्य करता है, तो वो जो चरण है परंपरागत चरण है, ठीक है। यहाँ पे एट का तीसरा आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखना यहाँ पे वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। एक प्रगतिशील कक्षा, एक जो है प्रगतिशील कक्षा परीक्षा केंद्रित होती है, पाठ्य पुस्तक केंद्रित होती है या शिक्षक केंद्रित होती है या विद्यार्थी केंद्रित। स्टार लगाइए, अभी कभी स्टार लगाइए सब लोग। देखिए एक जो प्रगतिशील कक्षा होती है वो परीक्षा केंद्रित नहीं होती है, ना ही पाठ्य पुस्तक ना ही शिक्षक केंद्रित, वो होती है विद्यार्थी केंद्रित या तो बाल केंद्रित ऑप्शन में दिख जाए, ठीक है। एक जो प्रगतिशील कक्षा होती है वो विद्यार्थी केंद्रित होती है, बाल केंद्रित होती है, ओके। यहाँ पे आपका डी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। सभी लोगों से रिक्वेस्ट है यार, वीडियो को लाइक करो, आप लोग लाइक नहीं करते हो, फटाफट लाइक करो और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, अपने एस ग्रुप में, फेसबुक व्हाट्सएप ग्रुप में सेंड किया करें, ताकि सभी लोगों को हेल्प मिल सके, वो भी अपनी जो है प्रिपरेशन बिल्कुल फ्री में कर सकें। चलिए, रेनू एक विद्यालय में परामर्शदाता है। हावर्ड गार्डनर के सिद्धांत के अनुसार प्रभावी परामर्शदाता के रूप में उसके पास कौन सी बुद्धि होनी चाहिए? Very very most important question है ये, बुद्धि वाला प्रश्न जरूर आता है। जैसे आपका जो पेंटर होता है, इंजीनियर होता है, शिक्षक होते हैं, तो इनमें जो है किस प्रकार की बुद्धि पाई जाती है, इनसे मतलब प्रश्न आता ही आता है। यहाँ पे क्या पूछ रहा है, रेणु एक विद्यालय में परामर्शदाता है, हावर्ड गार्डनर के सिद्धांत के अनुसार जो है प्रभावी परामर्शदाता के रूप में उसके पास कौन सी बुद्धि होनी चाहिए? भाषाई, स्थानिक, पारस्परिक या अंतःव्यक्तिक? बताइए सब लोग। टेन का जवाब देने का प्रयास करेंगे सब लोग।
तो एक जो परामर्शदाता होगा उसके पास जो बुद्धि होगी वो पारस्परिक होगी, अंतर्वैयक्तिक। ओके, चलिए बहुत अच्छे। अगला प्रश्न देखिए, एनईपी 2020 से कम से कम 10 से 15 क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे, 10 से 15 क्वेश्चन ये मान के चलेगा। मैं एक लेवल की बात कर रहा हूँ, लेवल 1 की, और लेवल 2 में भी आपको जो है एनईपी हो गया, एनसीएफ 2005 हो गया, ठीक है, आरपीडब्ल्यू एक्ट हो गया, इनसे मतलब क्वेश्चन आने ही आने हैं। समावेशी कुछ ऐसे चैप्टर हैं जिनसे खूब सारे ढेर सारे प्रश्न आते हैं, ठीक है। चलिए, इसलिए कह रहा हूँ कि डेली क्लास देखिए, निश्चित ही आपको हमारे चैनल से हेल्प मिलेगी। अगला प्रश्न, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के अनुसार जो है एक शिक्षक को शिक्षण अधिगम प्रक्रिया के दौरान प्राइमरी स्कूल के बच्चों से संप्रेषण के लिए किस भाषा का प्रयोग करना चाहिए? केवल क्षेत्रीय भाषा का, केवल हिंदी भाषा का, केवल अंग्रेजी भाषा का, या बच्चों की मातृभाषा का? तो ये रट लेना, जहां पे मातृभाषा की बात की जाए तो वही आपका करेक्ट होगा। जो बच्चा होता है उसको आपको जो है मातृभाषा पे ही उसको ज्ञान देना है, ठीक है, ना ही केवल क्षेत्रीय भाषा पे, ना ही हिंदी भाषा पे, मतलब एक भाषा पे तो उसको जोर देना ही नहीं है, मातृभाषा पर उसको जो है जोर देना है, प्रयोग करना है उसको। ओके, यहाँ पे 11 का 4 आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ओके, अब जब डेली क्लास देखेंगे, जैसे आपका मातृभाषा वाला सही हो गया, अवसर वाला सही हो गया, तो ये धीरे धीरे आपकी तैयारी होती जाएगी। यही होता है लगातार पढ़ाई करने का मतलब। चलिए अगला प्रश्न, 5 साल की वैशाली ने अपनी माँ से कहा, माँ मुझे अमित की तरह फुटबॉल चाहिए। वैशाली को जवाब देते हुए उसकी माँ ने कहा, फुटबॉल से तो केवल लड़के ही खेलते हैं, मैं तुम्हारे लिए एक छोटी सी प्यारी गुड़िया लाऊंगी। माँ का जवाब क्या दिखाता है? जेंडर भूमिका में लचीलापन, लिंग क्षमता, लिंग रूढ़िबद्धता या लिंग प्रसंगिता। जहां पे देखिए भेदभाव की बात की जाए, जहां पे भेदभाव की बात की जाए, अब जैसे यहाँ पे क्या किया जा रहा है कि लड़के को फुटबॉल के लिए बताया जा रहा है और लड़के के लिए, लड़की के लिए गुड़िया के लिए, तो यहाँ पे लिंग रूढ़िबद्धता की बात की जा रही है, तो लिंग रूढ़िबद्धता आपका यहाँ पे हो जाएगा। जहां पे भी लड़के लड़की में भेदभाव किया जाए तो वहां पे आपका लिंग रूढ़िबद्धता हो जाएगा। देखिए चाहे लड़का हो चाहे लड़की, उसको समान आपको मानना है, समान शिक्षा देनी है, ठीक है, भेदभाव आपको नहीं करना है, अलगाव आपको नहीं देना है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखना, बच्चों का नामीकरण व उन्हें वर्गों में बांटना अर्थपूर्ण सीखने को बढ़ावा देगा व सुसाधित करेगा, या बच्चों के समूह में हीनता और सीखने की लाचारी को जन्म देगा, या जो है सभी बच्चों के अधिगम की ज़रूरतों को पूरा करने के लिए एक जो है सकारात्मक रणनीति है, या बच्चों के आत्मसम्मान और प्रदर्शन पर कोई प्रभाव नहीं डालेगा। प्रश्नों को एक बार फिर से देखना, कि बच्चों का नामीकरण व उन्हें वर्गों में बांटना क्या करेगा? डियर, बच्चों के समूह में हीनता और सीखने की जो है लाचारी को वो क्या देगा? जन्म देगा। यहाँ पे 13 का बी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए यहाँ पे, सतत व जो है समग्र मूल्यांकन के क्या मायने हैं? सतत व समग्र मूल्यांकन के क्या मायने हैं? विद्यार्थियों के एक दूसरे से जो है तुलना करना या बच्चों के व्यापक विकास से जुड़ी सभी स्कूली गतिविधियों के आकलन के सभी पहलुओं को शामिल करना, या केवल शैक्षिक गतिविधियों के आधार पर बच्चों के प्रदर्शन का मूल्यांकन करना, या साल के अंत में बच्चों का मूल्यांकन करना, उनकी अगली कक्षा में पदोन्नति का निर्णय लेने के लिए मूल्यांकन। प्रश्नों को एक बार फिर से पढ़ना, आप लोग भूल जाते होंगे। सतत व समग्र मूल्यांकन के क्या मायने हैं? तो इसके जो मूल्यांकन है कि बच्चों के व्यापक विकास से जुड़ी सभी स्कूली गतिविधियों के आकलन के सभी पहलुओं को शामिल करना। यहाँ पे आपका दूसरा वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए, क्लास कैसी लगती है कमेंट बॉक्स में फीडबैक ज़रूर देना। और अभी तो एक तरह से ये ट्रेलर ही है, पिक्चर अभी पूरी आपकी बाकी है। फॉर्म आने दीजिए, बिल्कुल ज़बरदस्त तैयारी मैं आपकी करवाऊंगा, चाहे कोई भी सब्जेक्ट हो, चाहे मुझे टीम ही लाना पड़े, हर एक सब्जेक्ट की क्लास चलेगी। तो आप लोग चिंता मत करिए, कहीं पे भी आपको इधर उधर भटकने की आवश्यकता नहीं है। एक विश्वास के साथ education with Sahil YouTube channel को सब्सक्राइब करें ताकि जो भी फार्मा की अपडेट आए, जो भी क्लासेस हों, उनका नोटिफिकेशन आपको टाइम टाइम से मिलता रहे। क्लास का टाइमिंग आप सभी को पता ही है, मॉर्निंग में नाइन ए एम हो गया और आफ्टरनून में आपका टू थर्टी हो गया और आपका इवनिंग में सेवन पी एम हो गया। ओके, ये क्लास का टाइमिंग है। और जब यूपी टेट का फॉर्म आएगा तो उसकी भी क्लास होगी, बीच बीच में मैं यूपी टेट की भी क्लास ले लिया करूंगा। ओके ना। चलिए, प्रश्न क्या है, प्रभावी शिक्षक कक्षा में शिक्षण अधिगम की प्रक्रिया में अक्सर जांच करने वाले प्रश्नों का उपयोग करते हैं, इससे शिक्षक को किस प्रकार का मूल्यांकन करने में जो है मदद मिलेगी? योगात्मक मूल्यांकन या रचनात्मक मूल्यांकन या मानकीकृत मूल्यांकन या मानक संदर्भित मूल्यांकन। अब यहां पे देखना, जहां पे भी आपको मानकीकृत मूल्यांकन दिख जाए तो वो आपका गलत हो जाएगा, ठीक है ना, हमेशा गलत होगा। प्रभावी शिक्षक कक्षा में शिक्षण अधिगम की प्रक्रिया में अक्सर जांच करने वाले प्रश्नों का प्रयोग करते हैं, इससे शिक्षक को जो है किस प्रकार का मूल्यांकन करने में मदद मिलेगा? रचनात्मक मूल्यांकन करने में मदद मिलेगा। यहाँ पे आपका बी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगर आप लोग मुझसे बातचीत करना चाहते हैं तो इंस्टाग्राम पे फॉलो करके आप लोग मुझसे बातचीत कर सकते हैं। अगला प्रश्न देखिए, एक समावेशी कक्षा में शिक्षिका की क्या भूमिका है? बच्चों की विविध जरूरतों का पता लगाना व उनका ख्याल रखना, या केवल, देखिए जहां पे भी आपको केवल दिख जाए तो वो आपका गलत हो जाएगा। अगर नहीं ऑप्शन में नहीं पूछा है, निगेटिव पूछता तो ये आपका निगेटिव आंसर सही था, बट अगर आपका पॉजिटिव है निगेटिव मतलब आप समझ रहे हैं ना, प्रश्न में जैसे पूछ लेता कि इनमें से नहीं है कौन सा, मतलब तीन आपके सही होते एक गलत होता तो वो आपका एक सही हो जाता। बट यहाँ पे अगर पॉजिटिव क्वेश्चन है आपका तो केवल दिख जाए तो आपको कट कर देना है। बच्चों को उनकी अकादमिक क्षमता के आधार पर पहचानना व उनका पृथक्करण करना, पृथक्करण तो भाई करना ही नहीं है बिल्कुल आपको, ठीक है। अलगाव आपको नहीं करना है बच्चों में कि ये ये बच्चे तेज है तो उनको अलग कर दीजिए, अलग शिक्षा दी जाए, और ये कमजोर है तो उनको अलग कर दी जाए, इनको अलग शिक्षा दी जाए, ये बिल्कुल नहीं करना है आपको। अगला देखना, खास जरूरतों वाले बच्चों को विशेष विशेषज्ञ के पास भेजना व सुनिश्चित करना कि उन्हें अलग संकाय में पढ़ा जाए, बिल्कुल आपको नहीं करना है डियर। तो ये आपका गलत हो गया, ये आपका गलत हो गया, ये आपका गलत हो गया। एक समावेशी कक्षा में शिक्षिका की क्या भूमिका है कि बच्चों की विविध जरूरतों का पता लगाना व उनका क्या करना, ख्याल करना। समावेशी जो कक्षा होती है सभी बच्चों को समान आपको मानना है, अलग आपको नहीं करना है कि कुछ बच्चे तेज है तो उनको अलग शिक्षा दी जाए, अलग से शिक्षा दी जाए, विशेषज्ञों के बाद जो है पास भेजा जाए, तो ऐसा बिल्कुल आपको नहीं करना है, कट कर देना है। देखिए सीटेट अगर आप लोग समझ गए, क्वेश्चन पढ़ना अगर आप लोग समझ गए तो हंड्रेड परसेंट मैं कहता हूं कि आप लोग स्कोर भी करके आएंगे, अगर आप लोग टाइम दे दिए तो। आप जो मैं पीडीएफ आपको Telegram पे सेंड करता हूं तो वहां से आप लोग रिवीजन भी ये किया करें, ओके। अगर आप लोग मेरी दो तीन दिन क्लास देख लिए होंगे तो ये क्लास आज आपको ज़्यादा समझ में आई होगी, धीरे धीरे ऐसे ही आपकी तैयारी हो जाएगी बेहतरीन, ठीक है। तो आपको क्लास डेली देखना है, चाहे आपका अभी बी एड डी एल एड चल रहा हो या कंप्लीट हो, रेगुलर आपको क्लास देखनी है, ओके। चलिए, तो यहाँ पे ए आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ये क्वेश्चन होप करता हूँ कि समझ में आया होगा। अगला प्रश्न देखना, विविध समूह के विद्यार्थियों के शिक्षण के दौरान एक शिक्षिका को क्या ध्यान में रखना चाहिए। अब ये पेडागॉगी के प्रश्न स्टार्ट हो गए हैं, ठीक है। पंद्रह देखिए हर सब्जेक्ट में आपका, चाहे वो मैथ हो, चाहे ईवीएस हो, चाहे आपका लैंग्वेज वन हो, लैंग्वेज टू हो, चाहे आपका सीडीपी हो, पंद्रह कंटेंट आएगा, पंद्रह आपका पेडागॉगी आएगा। लैंग्वेज में क्या होता है, लैंग्वेज में अगर आप लोग हिंदी ले रहे हैं वन में, तो हिंदी के क्या होंगे, पंद्रह आपके गद्यांश पद्यांश आएंगे और पंद्रह आपके पेडागॉगी के क्वेश्चन आएंगे। लैंग्वेज टू में अगर आप लोग संस्कृत, इंग्लिश, उर्दू, गुजराती कुछ भी भाषा का चयन कर रहे हैं तो उसमें भी वही पंद्रह आपके गद्यांश पद्यांश आएंगे, पंद्रह आपके पेडागॉगी आएंगे, ओके। चलिए, विविध समूह के विद्यार्थियों के शिक्षण के दौरान एक शिक्षिका को क्या जो है ध्यान में रखना चाहिए। हर विद्यार्थियों को स्वीकारना व सम्मान देना, ज़्यादा आपको बच्चों को जो है सम्मान भी नहीं देना है, नहीं उसको पुरस्कार भी देना है ज़्यादा, ठीक है। आगे देखना, सांस्कृतिक विभिन्नताओं को जो है अनदेखा करना नहीं, सुसंगत संप्रेषण बनाए रखना, ये आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। सुसंगत संप्रेषण बनाए रखना, यही आपका बिल्कुल सही हो जाएगा, ओके। एक मिनट, यहाँ पे ऑप्शन पूछा था, तो यहाँ पे देखना ये आपका सही हो जाएगा, स्वीकारना है ना, तो ये आपका सही हो जाएगा, और यहाँ पे तीसरा हो जाएगा और पांचवा हो जाएगा ये वाला, ठीक है। ऑप्शन इस तरीके के दिए गए हैं, ठीक है। चलिए बहुत अच्छे, डोंट वरी। अगला प्रश्न, एक विद्यार्थी जिसे दृष्टिबाधिता है की विशिष्ट जरूरतों के लिए एक शिक्षक को विविध तरह के जो है दृश्य प्रस्तुतिकरण पर ध्यान देना चाहिए, यह कई प्रकार की स्पर्शनीय और हस्तकौशल सामग्री का उपयोग करना चाहिए, यह बहुत सी मूक फिल्में दिखानी चाहिए, यह बहुत सी संरक्षित वर्कशीट जिसमें चित्र हो देनी चाहिए। बिल्कुल सरल प्रश्न है, अगर आप लोग इसे सरल प्रश्न को जो है सॉल्व कर लिए तो मुझे लगता नहीं कि आप लोग सीटेट फेल, सीटेट में फेल होंगे। देखिए, एक जो है विद्यार्थी जिसे दृष्टिबाधिता है, मतलब देखने में उसको प्रॉब्लम है, एक तरह से देख ही नहीं पाता, तो उसकी जो है विशिष्ट जरूरतों के लिए शिक्षा को क्या करना चाहिए? विविध तरह के दृश्यिक प्रस्तुतिकरण पर ध्यान देना चाहिए? बिल्कुल नहीं। जब वो दृष्टिबाधित है, बालक है, देख ही नहीं पाएगा, तो उसे जो है प्रस्तुत करने की आवश्यकता नहीं है कुछ भी दृश्यिक। कई प्रकार की स्पर्शनीय और हस्तकौशल सामग्री का उपयोग करना चाहिए, बिल्कुल सही बात है, ये आपका सही होगा, ठीक है। बहुत सी मूक फिल्में दिखानी चाहिए, वो देख ही नहीं पाएगा। बहुत से संरचित वर्कशीट जिसमें चित्र ही हो देनी चाहिए, चित्र देख ही नहीं पाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपका दूसरा वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न आ गया है। अगला प्रश्न ये है, सामाजिक अंतःक्रिया और मौखिक संप्रेषण में चुनौती किसका जो है विशिष्ट अभिलक्षण है? स्वालीनता का या अवधान न्यूनता, अतिक्रियाशीलता का, विकार का, या पाठन वैकल्य का, या गुणज वैकल्य का? बहुत अच्छे। अभी भी आप लोग वीडियो को लाइक नहीं किए हैं, लाइक कर दीजिए। सामाजिक अंतःक्रिया और मौलिक संप्रेषण में चुनौती किसका विशिष्ट अभिलक्षण है? तो ये है स्वालीनता का। किसका है? स्वालीनता का है। यहाँ पे 19 का ये आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखना है यहाँ पे कि शिक्षक बच्चों को विभिन्न रंगों वाली चिकनी मिट्टी देकर कहती हैं कि उनके मन में जो आता है वह बनाएं, इसके माध्यम से वह बच्चों में डैश को बढ़ावा देती हैं। किसको बढ़ावा देती हैं? सृजनात्मकता को, रटना को, असहयोग को या अनुशासनहीनता को। 20 का जवाब दीजिए, फटाफट जवाब दीजिए। शिक्षक बच्चों की जो है, बच्चों को विभिन्न रंगों वाली चिकनी मिट्टी देकर कहती हैं कि उनके मन में जो आता है वह बनाएं, इसके माध्यम से वह बच्चों में सृजनात्मकता को जो है बढ़ावा दे रही हैं, देना चाहती हैं। 20 का ए आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखना, बचपन के प्रारंभिक सालों में किसके विकास पर ध्यान केंद्रित करना चाहिए? शारीरिक कौशल पर, सामाजिक कौशल पर, या संज्ञानात्मक क्षमता पर, या संवेगात्मक कौशल पर, या अमूर्त तर्क पर? ये ऑप्शन देखिए, फटाफट जवाब दीजिए।
बहुत अच्छे। यहाँ पे देखना, बचपन के प्रारंभिक सालों में किसके विकास पर ध्यान केंद्रित करना चाहिए? शारीरिक कौशल पर बिल्कुल ध्यान देना चाहिए, सामाजिक कौशल पर बिल्कुल ध्यान देना चाहिए, संज्ञानात्मक क्षमता पर भी ध्यान देना चाहिए, संवेगात्मक कौशल पर भी ध्यान केंद्रित करना चाहिए। केवल अमूर्त तर्क पर जो है ध्यान केंद्रित नहीं चाहिए प्रारंभिक सालों में। ओके, 21 का आपका जो सही होगा डियर, तीसरा वाला आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। चलिए बहुत अच्छे। अगला प्रश्न देखिए यहाँ पे कि रचनावादी कक्षा में अर्थपूर्ण सीखना जानकारी के भंडारण व उपयोजन से होता है, या अन्वेषण व अंतःक्रिया के द्वारा खोज की प्रक्रिया है, या इनाम व सजा के प्रयोग से होता है, या बारंबार वेधन तथा अभ्यास से होता है। बताइए सब लोग, 22 का जवाब देना सभी लोग। रचनावादी कक्षा में अर्थपूर्ण सीखना जो है अन्वेषण व अंतःक्रिया के द्वारा खोज की प्रक्रिया है। 22 का बी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखना, very very most important question है। क्वेश्चन क्या है? एक शिक्षिका एक बच्ची जो एक अवधारणा को समझने में असमर्थ है के साथ मिलकर काम करती हैं, उसे इशारे देते हुए यह प्रक्रिया क्या कहलाती है? अभी स्टार्टिंग में बताया ना, क्या कहलाता है डियर? पाड़ कहलाता है। ठीक है, रिपीट हो गया क्वेश्चन। अगला प्रश्न देखना यहाँ पे, अभिगतन ए क्या है? एक शिक्षिका कक्षा को संवादात्मक बनाने के लिए बच्चों के आसपास के पर्यावरण से उदाहरण शामिल करती हैं। तर्क आर क्या कह रहा है कि सामाजिक सांस्कृतिक संदर्भ की सीखने में महत्वपूर्ण भूमिका है। सही विकल्प आपको चुनना है, प्रश्न को ध्यान से पढ़ना, फिर आपको विकल्प चुनना है कौन सा सही है। तो यहाँ पे ए आर दोनों सही हैं और आर ए की सही व्याख्या करता है। यहाँ पे ए आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। निम्न में से क्या बच्चे के समस्या समाधान में बाधा उत्पन्न करेगा? क्या जो है बच्चे के समस्या समाधान में बाधा उत्पन्न करेगा? समस्या को सही से पहचानना, समस्या को स्पष्टता से परिभाषित करना, या पहले सुलझाई गई मिलती जुलती समस्याओं के बारे में सोचना, या वस्तुओं के इस्तेमाल के पारंपरिक तरीके पर स्थिर रहना। निम्न में से क्या बच्चे के समस्या समाधान में जो है बाधा उत्पन्न करेगा? तो ये नहीं उत्पन्न करेंगे, उत्पन्न करेगा वस्तुओं के इस्तेमाल के पारंपरिक तरीके पर स्थिर रहना, यही आपका बाधा उत्पन्न करेगा। अगला प्रश्न देखना, अभिकथन ए क्या कह रहा है कि विद्यार्थियों द्वारा की गई गलतियां व त्रुटियां शिक्षकों व विद्यार्थियों की असफलता को दर्शाती है। अभिकथन ए कह रहा है। तर्क आर क्या कह रहा है, बच्चों में जो है खुद से सोचने की क्षमता नहीं होती तथा उनके सीखने को सुनिश्चित करने के लिए उन्हें लगातार निर्देश देने पड़ते हैं। सही विकल्प आपको चुनना है, बताइए। यहाँ पे ए आर दोनों गलत हैं आपके, ठीक है। चलिए, निम्नलिखित में से कौन सा भाव नहीं इसमें? स्मृति हो गया, क्रोध हो गया, भय हो गया और यहाँ पे प्यार हो गया। तो यहाँ पे कौन सा भाव नहीं है? सभी को गुड मॉर्निंग डियर, सभी को गुड मॉर्निंग। ये क्लास खत्म होने वाली है, उसके बाद आपकी जो है ढाई बजे क्लास होगी, तो बिल्कुल रेडी रहना खा पी के आप लोग, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा भाव नहीं है? तो इसमें आपका स्मृति नहीं है, ठीक है। क्रोध, भय, प्यार, ये सब भाव हैं आपके। अगला प्रश्न, प्राथमिक शिक्षिका अपने विद्यार्थियों में आंतरिक अभिप्रेरणा का बढ़ावा देने के लिए क्या कर सकती हैं? हर विद्यार्थी के हर एक प्रयास की प्रशंसा करके, या अवांछनीय व्यवहार को दंडित करके, या विद्यार्थियों में प्रतिस्पर्धा को बढ़ावा देकर, या बच्चों को सीखने में आनंद की अनुभूति को प्रोत्साहित करके। मैंने अभी क्या बताया आपको, जहां पे भी ऑप्शन में प्रोत्साहन प्रोत्साहित दिख जाए तो वो आपका हंड्रेड परसेंट सही हो जाएगा, ठीक है। प्राथमिक शिक्षिका अपने विद्यार्थियों में आंतरिक अभिप्रेरणा का बढ़ावा देने के लिए क्या कर सकती हैं? बच्चों को सीखने में आनंद की अनुभूति को प्रोत्साहित करके कर सकती हैं। देखिए अगला प्रश्न, बच्चे का समग्र शारीरिक व मानसिक स्वास्थ्य अधिगम किसको प्रभावित नहीं करता, या करता है, या प्रभाव डालता है, या संबंधित है, या सुसाधित करता है? बच्चे का समग्र शारीरिक व मानसिक स्वास्थ्य अधिगम को सुसाधित करता है, ठीक है। डी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न देख रहा, रूही का मानना है कि उसने ठीक से पढ़ाई नहीं की थी, जिसके कारण उसके विज्ञान की परीक्षा में अच्छे नंबर नहीं आए, जबकि वह विज्ञान में बहुत अच्छा प्रदर्शन कर सकती है। रूही अपने प्रदर्शन का आरोपण किस कारक को कर रही है? पर्यावरणीय कारक, योग्यता की कमी, कोशिश की कमी या कठिन भय। लास्ट क्वेश्चन का जवाब दीजिए सब लोग, थर्टी का जवाब देने का प्रयास करेंगे। रूही का मानना है कि उसने ठीक से पढ़ाई नहीं की थी, जिसके कारण उसके परिज्ञान की परीक्षा में अच्छे नंबर नहीं आए, जबकि वह विज्ञान में बहुत अच्छा प्रदर्शन कर सकती है। रूही अपने प्रदर्शन का आरोपण किस कारक को कर रही है? कठिन भाग्य को कर रही है।
सॉरी कोशिश की कमी में कर रही है, ठीक है, कोशिश की कमी में कर रही है, जो कि वो प्रदर्शन कर सकती है बट कोशिश में क्या कर रही है, वो कमी कर रही है। ओके, यहाँ पे थ्री वाला आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। सो फ्रेंड्स, ये थी आज की बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र की स्पेशल क्लास। ये थे आपके टॉप थर्टी क्वेश्चन और ये थर्टी के थर्टी क्वेश्चन आपके जो है दो हज़ार बाईस के सीटेट के एग्जाम में पूछे गए थे। ओके, ऑनलाइन जो एग्जाम हुए थे। डेली में ऐसे ही हर सब्जेक्ट के टॉप थर्टी क्वेश्चन करवाऊंगा, आपको डेली क्लास देखना है। और आज की क्लास के बारे में फीडबैक ज़रूर देना, क्लास कैसी लगी कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक ज़रूर देना। चलिए मिलते हैं अगली क्लास में। Thank you so much, thanks for watching my video. और भी क्लास और भी Syllabus की वीडियो, exam pattern की वीडियो और भी प्रीवियस पेपर की वीडियो देखनी है तो प्लेलिस्ट में जाइए, प्लेलिस्ट चेक करिए और इसकी पीडीएफ आपको Telegram पे मिल जाएगी। Thank you so much, bye bye, take.